प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब खुलकर हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, खुलकर उनका नफरती राग सामने आ गया है। और सबसे शर्मनाक बात जानते हैं क्या है? महाराष्ट्र में वो नई परियोजनाओं का उद्घाटन कर रहे थे, उसकी आधारशिला रख रहे थे, उसकी बुनियाद रख रहे थे और वो ऐसा बतौर प्रधानमंत्री कर रहे थे। मगर मंच पर उन्होंने सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस पर हमला बोला और इसके अलावा कुछ नहीं। अरे हमला बोला तो बोला, हिंदू मुस्लिम जहर उगला और उसके अलावा कांग्रेस के बारे में कई किस्म के झूठ बोले जो आज मैं आपके सामने लाने वाला हूं।
हरियाणा के अंदर bjp सरकार बनने के बाद जिस तरह के भाषण मोदी जी की तरफ से दिए जा रहे हैं दोस्तों, उससे काफ़ी भारी मात्रा में लोगों के अंदर आक्रोश देखने को मिल रहा है। एक बार फिर से इस तरह की बातें कही जा रही हैं, हिंदू बनाम मुस्लिम मुस्लिम वाली बातें जो पहले भी प्रधान मुसलमानों को दे देगी, उसी तरह की बात एक बार फिर से हिंदू और मुस्लिम कब्रिस्तान और शमशान जैसी घटनाओं को लेकर, शमशान जैसी बातों को लेकर आपस में इन दोनों को मिलाकर जिस तरह की बयानबाजी मोदी जी की तरफ से दी जा रही है दोस्तों, वो वाकई में आप लोग सुनकर दंग रह जाएंगे कि किस तरह से कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधकर हिंदू और मुस्लिम की राजनीति यहाँ पर एक बार फिर से करने की कोशिश की जा रही है। abhisar sharma जी हमारे साथ मौजूद हैं, इस रिपोर्ट को आप लोग देखिए।
कांग्रेस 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 कांग्रेस।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब खुलकर हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, खुलकर उनका नफरती राग सामने आ गया है।
बताइए मोदी जी पीएम वक्त का पीएम ऐसा कर रहा है,
और सबसे शर्मनाक बात जानते हैं क्या है? महाराष्ट्र में वो नई परियोजनाओं का उद्घाटन कर रहे थे, उसकी आधारशिला रख रहे थे, उसकी बुनियाद रख रहे थे और वो ऐसा बतौर प्रधानमंत्री कर रहे थे। मगर मंच पर उन्होंने सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस पर हमला बोला और इसके अलावा कुछ नहीं। अरे हमला बोला तो बोला, हिंदू मुस्लिम जहर उगला और उसके अलावा कांग्रेस के बारे में कई किस्म के झूठ बोले जो आज मैं आपके सामने लाने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों, प्रधानमंत्री पिछले काफी अरसे से व्याकुल हो रहे थे कि किसी तरह से मैं राजनीति में हिंदू मुस्लिम का तड़का दूं, और उनका बयान सामने आया है।
हिंदू मुस्लिम का एंगल लेकर आऊं,
वो कह रहे हैं कि कांग्रेस कभी भी मुसलमानों की जातियों की बात नहीं करती, वो सिर्फ हिंदुओं की जातियों की बात करते हैं और हिंदुओं की जातियों को आपस में लड़ाते रहते हैं।
बताइए।
ये कब हुआ मैं तो नहीं जानता हूं, कम से कम कि कांग्रेस ने कब हिंदुओं की जातियों को आपस में लड़ाया। कम से कम rahulgandhi ने ऐसा किया होगा यह तो मुझे पता नहीं चल रहा है, मगर प्रधानमंत्री ये बयान दे रहे हैं और इस मुद्दे को भी हिंदू मुस्लिम बता रहे हैं।
कांग्रेस हमेशा बांटो और सत्ता पाओ के फॉर्मूले पर चली है।
कांग्रेस ने बार बार ये सिद्ध किया है कि वो एक गैर जिम्मेदार दल बन गया है।
समझ रहे हो? मोदी जी बोल रहे हैं।
वो अभी भी देश को बांटने के लिए नए नए नैरेटिव गढ़ रही है। कांग्रेस समाज को बांटने का फॉर्मूला लाती रहती है। कांग्रेस देश के मतदाताओं को गुमराह करने से बाज नहीं आ रही।
<laughs>
कांग्रेस का फॉर्मूला साफ है कि मुसलमानों को डराते रहो, उनको भय दिखाओ, उनको वोट बैंक के कन्वर्ट करो और वोट बैंक को मजबूत करो।
समझ रहे हो? कौन कह रहे हैं ये वाली बात?
कांग्रेस के एक भी नेता ने आज तक कभी नहीं कहा कि हमारे मुस्लिम भाई बहनों में कितनी जातियां होती हैं।
मोदी जी।
मुस्लिम जातियों की बात आते ही कांग्रेस के नेता पर मुंह पर ताला लगाकर बैठ जाते हैं, लेकिन जब भी हिंदू समाज की बात आती है तो कांग्रेस उनकी चर्चा जाति से ही शुरू करती है। कांग्रेस की नीति है हिंदुओं की एक जाति को दूसरी जाति से लड़ाओ।
मेरा प्रधानमंत्री से सवाल, प्रधानमंत्री आप बता सकते हैं ये किसका बयान था जब आपने कहा था कि भाई अगर कांग्रेस सत्ता में आ गई तो आपकी दो भैंसों में से एक मुसलमानों को दे दी जाएगी या आपका मंगलसूत्र उनको दे दिया जाएगा, ज्यादा बच्चा पैदा करने वालों को दे दिया जाएगा।
एक मुसलमानों को दे दी जाएगी।
मुसलमानों को घुसपैठिया किसने बताया था?
किसने बताया था? बिल्कुल।
इसलिए आपके मुंह से शोभा नहीं देता जब आप ये कहने लगे कि भाई दूसरे दल नफरत की राजनीति करते हैं।
ये नफरत भरी बातें किसने कही थी?
आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत ने अपनी तरफ से बयान दे दिया है और यह स्पष्ट हो गया है दोस्तों कि महाराष्ट्र में बयानों की जो बयार है या बयानों की आंधी किस तरह की बहने वाली है, किस तरह से नफरती बयान दिए जाएंगे। आरएसएस प्रमुख ने कहा था कि हिंदू खतरे में हैं, हिंदुओं को अपनी सुरक्षा का ध्यान रखना चाहिए, हिंदुओं को एक होना चाहिए। ये लोग कभी भी देश की एकता की बात नहीं करते हैं दोस्तों।
कभी एकता की बात नहीं करते।
हिंदुओं की एकता की बात भी करते हैं, मगर उसमें भी कहीं ना कहीं नफरत भरी हुई है। सबसे बड़ी बात दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक सरकारी फंक्शन में थे और एक सरकारी फंक्शन में खड़े होकर आप लगातार कांग्रेस को गाली दे रहे थे।
हिंदू मुस्लिम वाली नफरत।
आप देखिएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कांग्रेसी राग। इस मुद्दे पर कांग्रेस का क्या कहना है आपके स्क्रीन पर। पवन खेरा, Why should the Prime Minister use a government platform and a government program to make a political speech and attack the opposition? Taxpayers' money cannot and should not be used to indulge in a political speech. For that, he can use the BJP's platform. यहाँ पर पवन खेरा कह रहे हैं कि अगर आपको कांग्रेस पर हमला बोलना है तो आप भारतीय जनता पार्टी के प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कीजिए। क्या वजह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक सरकारी समारोह का इस्तेमाल कर रहे हैं कांग्रेस पर हमला बोलने के लिए? और हमला कर तो रहे हैं, तमाम हदों को पार कर रहे हैं दोस्तों।
कांग्रेस पर हमला बोलने के लिए।
मैं आपको बतलाना चाहता हूँ उनका यह बयान सुनिएगा, बहुत अजीबोगरीब बयान है। यहाँ पर प्रधानमंत्री कहते हैं कि महात्मा गांधी भी समझ गए थे, इसीलिए उन्होंने कहा था कि कांग्रेस को खत्म कर देना चाहिए।
कांग्रेस को खत्म कर देना चाहिए, मोदी जी बता रहे हैं वाली
मगर मैं चाहूँगा दोस्तों कि उससे पहले प्रधानमंत्री ने दरअसल कहा क्या। प्रधानमंत्री कहते हैं कि कांग्रेस एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जिसने देश पर कई दशकों तक राज किया और अब वो बौखला रही है, डेस्परेट है एक बार फिर सत्ता हासिल करने के लिए। रोज वो लोगों के दिमाग में जहर बो रही है, नफरत बो रही है। यही वजह है कि आजादी के बाद महात्मा गांधी ने कांग्रेस के इरादों को समझ लिया था और वो चाहते थे कि यह पार्टी खत्म हो जाए। मैं प्रधानमंत्री को याद दिलाना चाहूँगा, उस वक्त की कांग्रेस में नेहरू थे जिन्हें आप कुछ नहीं मानते थे। उस वक्त की कांग्रेस में सुभाष चंद्र बोस भी थे, अबुल कलाम आजाद भी थे, सरदार पटेल भी थे। क्या आप ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि जिस पॉलिटिकल पार्टी में सरदार पटेल थे, जिसके नाम पर आप इतनी राजनीति करते हैं, वो कांग्रेस नफरती राजनीति कर रही थी?
बताइए, मोदी जी कह रहे हैं वाली बात। हम्म।
मैं आपको बतलाता हूँ नफरती राजनीति कौन कर रही थी। हिंदू महासभा, आरएसएस।
अब्दुल कलाम आजाद,
मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, आप भूल गए होंगे प्रधानमंत्री, कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने सिंध और बंगाल दोनों जगह जिन्ना की मुस्लिम लीग के साथ सरकार बनाई थी। देश भारत छोड़ो आंदोलन में भाग ले रहा था, मगर आरएसएस और मुस्लिम लीग उसका विरोध कर रहे थे।
सुनिए,
श्यामा प्रसाद मुखर्जी का एक बयान था जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारा भारत छोड़ो आंदोलन में कोई विश्वास नहीं है। बावजूद इसके जब नेहरू की सरकार बनती है तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी उसमें मंत्री होते हैं। तो मुझे बताइए ना, नफरत के साथ कौन था? अंग्रेजों के साथ कौन था? आप महात्मा गांधी के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रहे हैं। महात्मा गांधी का मानना था कि कांग्रेस का गठन आजादी के आंदोलन के लिए हुआ था। अब जबकि आजादी मिल गई है तो कांग्रेस की कोई जरूरत नहीं है। उनका यह मानना था कि भाई जो सत्ता है वो लोगों के हाथों में जानी चाहिए। कांग्रेस में एक ऐसी सोच थी कि भाई हमने इतना संघर्ष किया और देश एक ट्रांजिशन से गुजर रहा है, एक परिवर्तन के दौर से गुजर रहा है, इसीलिए सत्ता पर कांग्रेस होना चाहिए, कम से कम कोशिश करनी चाहिए। चुनाव हुए ना उसके बाद, और उन्हीं चुनावों में कांग्रेस जीतकर भी आई।
महात्मा गांधी के बयान को प्रधानमंत्री तोड़ मरोड़ कर पेश करना बंद कीजिए। सबसे बड़ी बात, आप एक सरकारी समारोह में इस तरह की बातें कर रहे हैं। एक सरकारी समारोह में आप मुख्य विपक्षी दल पर हमला बोल रहे हैं। और देखिए प्रधानमंत्री ने क्या क्या कहा आपके स्क्रीन पर।
ये पूरी बात है, लेकिन मोदी जी वाली बात नहीं बताइए, तोड़ मरोड़ के पेश कर रहे हैं।
कांग्रेस को ना विकास से मतलब है, ना विरासत से मतलब था। हमारी सरकार में विकास भी है, विरासत भी है। हम सब समृद्ध अतीत से प्रेरणा लेकर उज्जवल भविष्य का निर्माण कर रहे हैं।
बताइए, ये पूरी बात नहीं बताई मोदी जी ने, ये कह दिया कि कांग्रेस को खत्म कर दो,
कैसे कर रहे हैं मैं समझना चाहता हूं। बलात्कारी राम रहीम, प्रज्वल रेवन्ना, बृजभूषण शरण सिंह, कुलदीप सिंह सेंगर, क्या इस तरह से आप एक उज्जवल भविष्य का निर्माण कर रहे हैं प्रधानमंत्री?
यानी सीधे सीधे यहाँ पर झूठ।
बताइए ना। सड़क पर 700 किसान मर जाते हैं और आप उसकी सुध तक नहीं लेते हैं, और आप ये कहते हैं कि हम भविष्य का निर्माण कर रहे हैं। ये कैसा भविष्य मैं समझना चाहता हूं। ये कैसा भविष्य है जब आप अपनी ही देश के नागरिकों के बारे में जहर उगलते हैं। आपके मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा और मुख्यमंत्री आदित्यनाथ लगातार जहर उगल रहे हैं, इन पर कोई लगाम नहीं है। इन पर क्या लगाम? आप खुद। और मैं भविष्यवाणी करना चाहता हूं, महाराष्ट्र के चुनाव में देखिएगा किस तरह से तमाम हदों को पार किया जाता है, और आप उज्जवल भविष्य की बात करते हैं।
बताइए अपने ही देश के नागरिकों के बारे में।
आगे प्रधानमंत्री का एक और नगीना बयान, कांग्रेस पूरी तरह से सांप्रदायिक और जातिवाद का चुनाव लड़ती है। हिंदू समाज को तोड़कर उसे अपनी जीत का फॉर्मूला बनाना, यही कांग्रेस की राजनीति का आधार है। कांग्रेस भारत के सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की परंपरा का दमन कर रही है, सनातन परंपरा का दमन कर रही है।
सुनिए मोदी जी का एक और बयान।
मैं आपसे समझना चाहता हूं प्रधानमंत्री, सर्वधर्म समभाव, और जैसा कि आप कह रहे हैं सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय वसुधैव कुटुंबकम, ये जो तमाम बातें हैं, ये खूबसूरत बातें हैं जिसका जिक्र हिंदू धर्म में है, इसकी बखिया कौन उधेड़ रहा है हर गुजरते दिन के साथ, बताइए ना। आजाद भारत के इतिहास में कोई भी ऐसा प्रधानमंत्री नहीं हुआ है जिसने चुनावी सभाओं में शमशान बनाम कब्रिस्तान की बहस छेड़ी हो। कोई भी ऐसा प्रधानमंत्री नहीं हुआ है जो मंच पर खड़े होकर अपने ही देश के नागरिकों के बारे में अनर्गल बातें करते हैं, घुसपैठिया, ज्यादा बच्चा पैदा करने वाला, और एक समुदाय के खिलाफ लोगों में डर पैदा करते हैं।
बिल्कुल बताइए, शमशान कब्रिस्तान को आपस में भिड़ा रहे हैं,
बताइए ना। और मुझे आप बता दीजिए राहुल गांधी का ऐसा कौन सा बयान है, क्योंकि अगर ऐसा कोई बयान होता तो उसकी बखिया हम उधेड़ते, उसकी धज्जियां उड़ाई जाती। मगर हकीकत यह है कि आपके पास राहुल गांधी के बयान का कोई जवाब नहीं है। इसमें दो राय नहीं कि हरियाणा में हार हुई है, इसमें साफ तौर पर पता चलता है कि राहुल गांधी में अब भी राजनीतिक दूरदर्शिता की कमी है। अहंकार कांग्रेस का सिर चढ़कर बोल रहा है, मगर यह आपको लाइसेंस नहीं देता कि आप झूठ बोलें और आप अहंकार करें।
कोई जवाब नहीं है।
और फिर ले दे के वही अर्बन नक्सल इकोसिस्टम, प्रधानमंत्री, आपसे बड़ा कोई इकोसिस्टम नहीं है।
इसलिए हिंदू मुस्लिम वाला कार्ड
आपका जो पूरा गोदी मीडिया का कुनबा है, ये जो तमाम पापा की परियाँ, तमाम जो गुल्लू और कालू हैं, न सिर्फ़ ये भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनावी प्रचार करते हैं, बल्कि जहर उगलते हैं। प्रधानमंत्री के हास्यास्पद बयान पर गौर कीजिए।
बातें यहाँ पर abhisar sharma जी ने बताई है, हर एक पॉइंट अहम है। आज से चंद दिन पहले भी हमने इस पर रिपोर्ट की थी कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यह कहा है कि कांग्रेस पार्टी को ख़त्म कर देना चाहिए, ख़त्म हो जाना चाहिए। बात जो है सीधे तौर पर गांधी जी, लेकिन इस तोड़ मरोड़ कर मोदी जी पेश करते हुए नजर आ रहे हैं दोस्तों। अब सवाल तो ये बहुत ज़्यादा उठ रहे हैं कि आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इस तरह से तोड़ मरोड़ कर अपने बयानों को पेश क्यों कर रहे हैं? आखिर क्यों वो एक बार फिर से नफरत भरी राजनीति करने की कोशिश कर रहे हैं? हिंदू बनाम मुस्लिम वाली बातें यहाँ पर क्यों करते हुए नजर आ रहे हैं? क्या ये सब महाराष्ट्र के लिए हो रहा है, जैसा कि abhisar sharma जी ने भविष्यवाणी की है? अब आप लोग इस रिपोर्ट को देखने और सुनने के बाद क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में हमें जरूर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक।